हेलो दोस्तों, नमस्कार। Study Portal में आप सबका स्वागत है। मैं आपका साथी और गाइड डॉक्टर विजय। दोस्तों, आज का हमारा जो टॉपिक है वो वेस्टर्न Political_Thinker से है, जिसको आप लोग यूनान के राजनीतिक इतिहास में एक बड़ा नाम मानते हैं, अरस्तु, इंग्लिश में जिसे आप लोग Aristotle कहते हैं। पूरी दुनिया के अंदर अगर राजनीतिक विचारकों यानी पॉलिटिकल थिंकर की आप लिस्ट बनानी शुरू कर दो तो सबसे ऊपर नाम ऑटोमेटिकली अरस्तु का आएगा। यूनान के महान दार्शनिकों में Plato, Socrates, अरस्तु तीन बड़े फेमस रहे, लेकिन हम इंटरनेशनल लेवल पर जब बात करते हैं तो हम सबको धीरे-धीरे करके पढ़ते हैं। जो बच्चे pgtpoliticalscience से के एग्जाम दे रहे हैं, DSSB, KVS, NVS, UGC NET के लिए, पीसीएस या यूपीएससी के लिए, या फिर कॉलेज लेवल के ऊपर, उन सभी के लिए ये चैप्टर्स काफी फेमस होते हैं। तो आज हम अरस्तु का पूरा चैप्टर पढ़ेंगे, उसके इंपॉर्टेंट फैक्ट जानेंगे और जितने भी क्वेश्चंस बार-बार एग्जाम्स में बनते हैं उन सभी एग्जाम को देखने, उन क्वेश्चनों को देखने की कोशिश करेंगे। मैं वेस्टर्न Political_Thinker के भी लेक्चर बना रहा हूं आपके लिए, रूसो का डाल चुका हूं, याद अरस्तु का है, हर रोज आएंगे, और उसके साथ-साथ इंडियन Political_Thinker के भी डालूंगा। तो इसलिए आप लोग अगर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़े रहिए। दोस्तों, Aristotle जो था वो सिर्फ राजनीति का एक्सपर्ट नहीं था, बल्कि वो राजनीति के साथ-साथ नीति शास्त्र, धर्मशास्त्र, अर्थशास्त्र, उसके साथ मनोविज्ञान, जंतु शास्त्र, आचार्य शास्त्र, जीव विज्ञान, तर्क शास्त्र, इन सभी का एक्सपर्ट था। और बहुत सारे ऐसे विज्ञान हैं जिनका जनक, फाउंडर या पिता अरस्तु को आप लोग मानते हैं। तो अरस्तु का बेसिकली जो जन्म हुआ वो तीन सौ चौरासी बीसी के अंदर हुआ था और मैसेडोनिया के साम्राज्य के अंदर उनके पिता एक बड़े चिकित्सक के रूप में थे। तो जाहिर सी बात है कि Aristotle का जन्म बिल्कुल एक अच्छे परिवार में हुआ और सारी सुख सुविधाएं, धन दौलत उसके पास ऑलरेडी मौजूद थी। अपने पिता से चिकित्सा की उसने शिक्षा ली और बाद में उसने पूरी दुनिया के अंदर अपना, अपने राज्य का और राजनीतिक क्षेत्र का नाम रोशन किया। वर्तमान में जो वैज्ञानिक विचार परंपरा है उसका जनक भी अरस्तु को ही माना जाता है। बुद्धिमानों का गुरु और यूनान का सूर उसको यूनान के अंदर कहा जाता था। उसके गुरु के रूप में Plato रहे और उसने खुद भी अपने आप को दुनिया के महान योद्धा अलेक्जेंडर यानी सिकंदर का गुरु बताया और सिकंदर के गुरु के रूप में उसने बहुत बड़ा अपना कर्तव्य का पालन किया। और जब सिकंदर पूरी दुनिया को जीतने निकला था तो वो सारी शिक्षा जो है वो अरस्तु के द्वारा उसको दी गई थी। ये कहा जाता है, ये बात धारणा है समाज में कि जब पूरी दुनिया को जीतने के लिए अलेक्जेंडर निकलने वाला था तो उसकी वजह भी अरस्तु ही था। अरस्तु ने सिकंदर को पूरी शिक्षा देने के बाद जब सिकंदर ने उससे पूछा कि गुरुजी मुझे शिक्षा मिल चुकी है, अब मैं आपको गुरु दक्षिणा में क्या दूं, तो अरस्तु ने कहा था कि अगर आप गुरु दक्षिणा देना चाहते हो तो पूरी दुनिया को जीत करके मुझे ला दीजिए। ये कहते हैं कि सिकंदर घबरा गया और उसने कहा कि गुरुजी कोई और गुरु दक्षिणा नहीं मिल हो सकती क्या? तो अरस्तु ने कहा था कि मैं आपको एक किताब दे देता हूं और वो किताब में पढ़ लीजिए, जो अच्छा देश हो उसको आप जीत लीजिए। कहते हैं कि अरस्तु ने उसी समय सिकंदर को एक किताब दी और वो किताब थी हिस्टोरिका। वही किताब हिस्टोरिका थी और हिस्टोरिका के अंदर ही भारत को सोने की चिड़िया कहा गया था और वहीं से सिकंदर ने प्लान किया था भारत को जीतने का और दुनिया के अलग-अलग हिस्से को जीतने का। तो बहुत सारी चीजें यहाँ पर मिलेंगी। aithens के अंदर विद्यालय की स्थापना करने की बात हो, 400 से ज्यादा ग्रंथों की अरस्तु ने रचना की हो, जिसमें politics जैसे महान ग्रंथ भी रहे, संविधान की सबसे पहले शुरुआत की बात हो, दुनिया के अंदर बहुत सारे छोटे-छोटे देशों का संविधान पढ़ करके एक विस्तृत संविधान की रचना करना हो, राज्य को एक प्राकृतिक संस्था बताना हो, राज्य का जन्म मनुष्य की भौतिक आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए हुआ है, यह कथन भी अरस्तु के द्वारा कहा गया था। संविधान वही है जो स्थायी हो, ये भी अरस्तु के द्वारा एक समय में कहा गया था। ये कोई चीजें हैं जो अरस्तु के बारे में काफी फेमस हैं। अरस्तु ने एक और चीज कही थी कि राज्य के अंदर जब क्रांति होती है और जब क्राइम होता है, यानी जब अपराध बढ़ता है और जब क्रांतियां होती हैं, तो उसका सबसे बड़ा कारण निर्धनता और गरीबी होती है। तो उसने इसको आर्थिक विषमता को भी एक बड़ा कारक माना है। तो ये सारी चीजें हैं जो अरस्तु से रिलेटेड हम डिस्कस करते हैं बार-बार। तो आइए शुरू करते हैं। आज के जितने भी क्वेश्चंस हैं उनको भी हम एक शुरुआत करके पढ़ लेते हैं ताकि आप लोगों को एग्जाम में इन क्वेश्चन से भी फायदा हो पाए। तो और दूसरी बात दोस्तों, अगर पूरे इंडिया के अंदर हमारा बाई कोरियर जाता स्टडी मटेरियल, अगर आपको मटेरियल चाहिए DSSB, KVS, NVS, UGC NET वगैरह का, तो आप बाई कोरियर ऑर्डर कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में नंबर होता है eight double four seven four one zero one zero eight, इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप पर मैसेज करके आप लोग पूरे भारत में कोरियर से मंगवा सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। आज के टॉपिक में कितने क्वेश्चंस हैं उनको डिस्कस करते हैं। प्रश्न नंबर एक है, अरस्तु का जन्म कहाँ हुआ था? अरस्तु का जन्म कहाँ पर हुआ था? क्वेश्चन नंबर एक आप मान सकते हो। तो इसी से आपकी शुरुआत हो जाएगी। यहाँ पर aithens आप कह सकते हैं, वैसे इसको अगर उस नाम से जानेंगे तो फिर मैसेडोनिया आएगा, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर दो, अरस्तु का जन्म कब हुआ था? अरस्तु का जन्म कब हुआ था? तो आपका आंसर मैंने पहले भी आपको बताया, तीन सौ चौरासी बीसी आपका रहेगा। क्वेश्चन नंबर तीन, राजनीतिक मानव समुदाय द्वारा अपनी समस्याओं से निपटने की प्रक्रिया है, यह किसने कहा था? राजनीति मानव समुदाय द्वारा अपनी समस्याओं से निपटने की प्रक्रिया है, यह किसके द्वारा कहा गया था? तो फिर आपका आंसर यहाँ पर सी होगा, Harold Lasswell. Question number next, अरस्तु अपने किस विचार के कारण राजनीतिक विज्ञान के पिता कहलाते हैं? कौन से विचार की वजह से अरस्तु को राजनीतिक विज्ञान का पिता कहा जाता है? क्रांति, दास प्रथा, वर्गीकरण या फिर नागरिकता? तो आपका आंसर ए रहेगा, क्रांति रहेगा, जिसको आप लोग रेवोल्यूशन कहते हैं। क्वेश्चन नंबर पांच, प्राचीन यूनानी राजनीतिक दर्शन का मुख्य विचार बताइए। प्राचीन यूनानी राजनीतिक दर्शन का मुख्य विचार सामाजिक समानता, व्यक्ति की स्वतंत्रता, उत्तम जीवन या फिर राज्य संप्रभुता। तो आपका आंसर यहाँ रहेगा बी, व्यक्ति की स्वतंत्रता। प्राचीन यूनानी राजनीतिक दर्शन का मुख्य विचार व्यक्ति की स्वतंत्रता होता था। क्वेश्चन नंबर छह, अरस्तु के अनुसार राज्यों के परिवर्तन चक्र का सही क्रम बताइए। राज्यों के, अरस्तु के अनुसार राज्यों का जो परिवर्तन चक्र होता था उसका सही क्रम आपको यहाँ पर बताना है। सबसे पहले संयंत्र प्रजातंत्र कहा गया है, भीड़ तंत्र कहा गया है, निरंकुश तंत्र, राजतंत्र, धनिक वर्ग तंत्र और कुलीन तंत्र। अब यहाँ ध्यान से देखेंगे तो नंबर एक पर आपका राजतंत्र आता है, नंबर दो पर आपका निरंकुश तंत्र आता है, नंबर तीन पर कुलीन तंत्र, नंबर चार पर धनिक वर्ग तंत्र, नंबर पांच पर संयंत्र प्रजातंत्र और नंबर छह पर भीड़ तंत्र। तो इस तरीके से आपका जो आंसर यहाँ बनेगा वो ए बनेगा, यानी ए आपका यहाँ पर आंसर आ जाएगा। अगर सही इसमें आप ध्यान से देखेंगे बहुत सारे विचारकों ने विचार दिए हैं, लेकिन अरस्तु के अनुसार आप लोग सबसे पहले जो काउंट करेंगे वो आप राजतंत्र को करेंगे, फिर आपका निरंकुश, फिर आपका कुलीन तंत्र, फिर आपका धनिक वर्ग तंत्र और उसके बाद संयंत्र प्रजातंत्र और आपका लास्ट में भीड़ तंत्र इसमें रहेगा। तो इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। दांते के अनुसार अरस्तु बुद्धिमानों का गुरु है और दूसरा स्टेटमेंट है अरस्तु ने न्याय का द्विविध वर्गीकरण रेखांकित, रेखागणित तथा अंकगणितात्मक प्रणीत किया है। केवल एक, केवल दो, एक और दोनों, या फिर न तो एक और न ही दो। कौन सा यहाँ पर आप लोगों के लिए सत्य नजर आता है, ये यहाँ पर बताने की कोशिश की गई है। तो पहला और दूसरा दोनों ही कथन आपके लिए यहाँ पर सही होंगे। क्वेश्चन नंबर आठ, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। निम्न कथनों पर विचार करना है। अरस्तु की शिक्षा योजना राज्य के सभी वासियों के लिए है। नंबर दो, अरस्तु ने संगीत को अनावश्यक एवं अत्यधिक विशेषता प्रदान की है। तो अगर आप इन कथनों पर देखेंगे तो कौन सा कथन, पहला कथन सही है, दूसरा कथन सही है, ए और बी दोनों सही हैं, न तो ए सही है और न ही बी दूसरा सही, यानी बस दूसरा जिसको आप लोग ए और बी दोनों में काउंट करोगे। तो यहाँ पर आपने देखना है ए बी, ए और बी दोनों या ए और बी कोई भी नहीं। तो देखिए दोबारा एक बार ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ने की, इन क्वेश्चनों पे थोड़ा सा आपको फोकस करना पड़ेगा। अरस्तु की शिक्षा योजना राज्य के सभी वासियों के लिए, ये गलत हो जाएगा क्योंकि उसने ऐसा नहीं कहा है। अरस्तु ने संगीत को अनावश्यक एवं अत्यधिक विशेषता प्रदान की है, तो यहाँ पर आपका जो आंसर होगा वो सिर्फ बी रहेगा। क्वेश्चन नंबर नौवां, अरस्तु के अनुसार, अरस्तु के अनुसार स्त्री और पुरुष की आयु विवाह के वक्त होनी चाहिए। क्या उन्होंने बताया? स्त्री की 38, पुरुष की 28, स्त्री की 28, पुरुष की 38, स्त्री और पुरुष दोनों की 18, स्त्री की 18 और पुरुष की 38। तो यहाँ आप लोग क्वेश्चन नंबर आंसर आपका जो है वो डी की तरफ रहेगा। क्वेश्चन नंबर आपका हम चलते हैं दसवें पर। अरस्तु अपने आदर्श राज्य में किन कार वर्गों को नागरिकता से वंचित करता है? कौन से वर्गों को नागरिकता से वंचित करता है अरस्तु? सैनिक, पुरोहित, विधायक, कारीगर। तो फिर आपके सामने इसका आंसर है कारीगर। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, अरस्तु ने क्रांति के कारणों में सर्वाधिक जोर किस पर दिया है? अरस्तु ने क्रांति के कारणों में सबसे ज्यादा, मैंने आपको बताया, सबसे ज्यादा जोर अरस्तु ने क्रांति के कारणों में जो दिया है वो आर्थिक कारणों को उसने अलग तरीके से हालांकि माना भी है, लेकिन इसमें दो तीन चीजें उसकी रहेंगी। एक तो उसने आर्थिक असमानता को भी बताया है, सामाजिक कारण भी उसने कुछ न कुछ बताए हैं, मनोवैज्ञानिक कारण भी बताए हैं और धार्मिक कारण भी बताए हैं, लेकिन यहाँ पर जो आपका आंसर रहेगा वो रहेगा आर्थिक कारण। क्वेश्चन नंबर आपका बारहवां, अरस्तु ने राज्य के विकास का वर्णन करने के लिए जिस पद्धति का प्रयोग किया वह थी। अरस्तु ने राज्य के विकास का वर्णन करने के लिए किस पद्धति का प्रयोग किया था? तो आपका आंसर डी रहेगा, सुदशात्मक। क्वेश्चन नंबर तेरहवां, संवैधानिक सरकार की अवधारणा सबसे पहले किसके द्वारा दी गई? संवैधानिक सरकार, कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट का जो कंसेप्ट था वो सबसे पहले किसके द्वारा दिया गया? Plato द्वारा, अरस्तु द्वारा, बोंदा द्वारा या मैकियावेली द्वारा? तो आपका आंसर रहेगा अरस्तु के द्वारा। politics की पुस्तक के बाद या फिर aithens के लिए संविधान बनाना हो, दुनिया के बहुत से संविधानों को पढ़ करके एक अनोखा संविधान लिखना हो, ये सारा काम अरस्तु का ही था। क्वेश्चन नंबर चौदह, Plato न्याय के अनुसार निरपेक्ष अवधारणा, सापेक्ष अवधारणा, केवल व्यक्ति के लिए महत्वपूर्ण, केवल समाज के लिए महत्वपूर्ण। तो फिर आपका आंसर रहेगा निरपेक्ष अवधारणा। क्वेश्चन नंबर पंद्रहवा, निम्नलिखित में से किसने संपत्ति को स्वाभाविक माना है? किसने संपत्ति को स्वाभाविक माना? सुकरात ने, अरस्तु ने, हॉब्स ने या फिर जीएस मिल ने? तो आपका आंसर होगा अरस्तु यानी Aristotle. अरस्तु ने संपत्ति को स्वाभाविक माना है। क्वेश्चन नंबर सोलहवां, किसे राजनीतिक विज्ञान का जनक माना जाता है या कहा जाता है? किसको राजनीतिक विज्ञान का जनक कहा जाता है? अरस्तु को। इसके अलावा भी बहुत सारे सब्जेक्ट हैं जिनका फाउंडर उनको माना जाता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह, किसका यह विचार है कि राज्य व्यक्ति से पूर्व है? किसने यह कहा कि राज्य पहले है? Plato, अरस्तु, हॉब्स या फिर हीगल? तो आपका आंसर यहां पर बी रह जाएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह, किसने कहा कि निर्धनता अपराध व क्रांति की जननी है? कौन ऐसा था जिसने ये कहा कि जो निर्धनता है, जो गरीबी है, वो अपराध यानी क्राइम और क्रांति यानी रिवोल्यूशन का कि जनक है, जननी है, उसी की वजह से ये सब पैदा होता है। Aristotle, Plato, होमर या फिर एक्विनास। तो यहाँ आपका जो आंसर रहेगा वो Aristotle यानी अरस्तु रहेगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, अरस्तु के अनुसार राज्य पर शासन करने वाले राजमर्मज्ञ में निम्नलिखित गुणों में से कौन सा गुण अपेक्षित है? तर्क बुद्धि, ज्ञान, दूरदर्शिता या फिर संपत्ति। तो आपका आंसर यहां रहेगा तर्क बुद्धि, उसके अंदर तर्क बुद्धि होनी जरूरी है। क्वेश्चन नंबर बीस, राज्य का जन्म जीवन की आवश्यकताओं के लिए हुआ है और सुखी जीवन के लिए विद्यमान है। यानी राज्य का जन्म जीवन किसका? मनुष्य का। राज्य का जन्म मनुष्य के जीवन की आवश्यकताओं के लिए हुआ है और सुखी जीवन के लिए विद्यमान है। यह कथन या यह विचार किस व्यक्ति के रहे हैं? तो आपका आंसर यहाँ अरस्तु आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीसवां, निम्नलिखित में से यह किसका विचार है कि समानता अप्राकृतिक एवं अवांछनीय है? किसने यह कथन कहा कि जो समानता है, जो इक्वलिटी है, वो अप्राकृतिक है यानी अननेचुरल नहीं है या फिर अवांछनीय है जो नहीं होनी चाहिए? Plato, अरस्तु, गांधी या फिर लास्की। तो आपका आंसर यहां भी अरस्तु रहेगा। अरस्तु ने ही एक प्रकार से समानता को अप्राकृतिक और अवांछनीय कहा है। क्वेश्चन नंबर बाईस, अरस्तु ने राज्य के विकास का वर्णन के लिए जिस पद्धति का प्रयोग किया वह कौन सी थी? किस पद्धति का उसने प्रयोग किया? तो आपका आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन हो चुका ऑलरेडी। क्वेश्चन नंबर तेईस, किसने कहा कि विधि इच्छा से अप्रभावित विवेक है? किसने ये कहा कि विधि इच्छा से अप्रभावित विवेक है? यह कथन किसका है? तो फिर आपका जो आंसर रहेगा वहां ये भी अरस्तु आएगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस, विवरणात्मक न्याय का अग्रणी प्रतिपादक था।
विवरणात्मक न्याय का अग्रणी प्रतिपादक कौन था? सुकरात, Plato, राल्स या फिर अरस्तु। तो आपका आंसर डी रहेगा। क्वेश्चन नंबर 25, राज्य परिवार का संवर्धन है, यह कहा है। राज्य परिवार का, ये क्वेश्चन रखिए, यहाँ पर आप ये सोचिए कि हर क्वेश्चन का आंसर अरस्तु है, तो अगर टॉपिक अरस्तु का तो अरस्तु ही होगा। यहाँ पर आंसर से क्वेश्चन को मैच कीजिए, और क्वेश्चन को आंसर के साथ मैच कीजिए और हर वो स्टेटमेंट याद रखिए जो यहाँ बोला जा रहा है। राज्य परिवार का संवर्धन है, यह कथन किसका है? तो आप यहाँ सोच के चलिए कि अरस्तु ने यह भी कहा था कि राज्य परिवार का संवर्धन है। डी आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका 26, संवैधानिक सरकार की अवधारणा सबसे पहले किसके द्वारा दी गई थी? ये भी मैंने आपको बताया, अरस्तु ने सबसे पहले ये शुरुआत की थी। क्वेश्चन नंबर 27, अरस्तु का आदर्श राज्य बराबर है, किसके बराबर है? अरस्तु का जो आइडियल state है वो किसके बराबर है? Plato के श्रेष्ठ राज्य के बराबर, Plato के द्वितीय श्रेष्ठ राज्य के बराबर, दोनों के बराबर, या इनमें से कोई भी नहीं? तो फिर आपका आंसर होगा Plato का जो द्वितीय, जो सेकंड श्रेष्ठ राज्य था उसके बराबर। क्वेश्चन नंबर 28, मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, यह किसके द्वारा कहा गया? Plato ने कहा, अरस्तु ने कहा, हॉब्स ने कहा या फिर रूसो ने कहा? यहां आपका आंसर बी हो जाएगा, यानी अरस्तु आपका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 29, परिवार सामाजिक जीवन की प्रथम पाठशाला है। परिवार जो है वो सामाजिक जीवन की प्रथम पाठशाला है, यह किसका कथन है? बोडिन, अरस्तु, सोफिस्ट या फिर बोडिन? तो आपका यहां जो आंसर होगा वो रहेगा अरस्तु। क्वेश्चन नंबर 30, अरस्तु के अनुसार राज्य के सामाजिक ढांचे का निर्माण कितने वर्गों से मिलकर हुआ है? अरस्तु के अनुसार राज्य के सामाजिक ढांचा, सोशल स्ट्रक्चर जो है उसका निर्माण जो है वो छह वर्गों से मिलकर हुआ है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट इकतीसवां, अरस्तु के अनुसार राज्य एक क्या है? नकारात्मक बुराई है, नकारात्मक अच्छाई है, सकारात्मक बुराई है या फिर सकारात्मक अच्छाई है? तो यहां आपका आंसर होगा अरस्तु के अनुसार राज्य एक, एक प्रकार से सकारात्मक बुराई अच्छाई है, पॉजिटिव गुडनेस है, क्योंकि उसने इसको इसी तरीके से लिया है। क्वेश्चन नंबर बत्तीसवां, politics कितने भागों में विभाजित है? 10, 12, 8 या फिर 9? आपका आंसर यहां पर रहेगा 8, सी आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका तैतीसवां, politics प्राचीन काल से हमें प्राप्त होने वाली सर्वाधिक महत्वपूर्ण निधि है, यह कथन किसका है? ब्राउले, जेलर, फस्टर, अरस्तु। आपका आंसर जो यहां रहेगा वो रहेगा ब्राउले, ए आपका आंसर इसमें हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आपका हम चलते हैं चौंतीसवें पर, अरस्तु द्वारा लिखित सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथ, अरस्तु के द्वारा लिखा गया सबसे महत्वपूर्ण, अगर महत्वपूर्ण की बात करेंगे तो काफी सारे ग्रंथ उसके रहे, लेकिन एक अगर छांटना हो तो देन आपका आंसर ए रहेगा, politics रहेगा। क्वेश्चन नंबर 35, अरस्तु द्वारा लिखित ग्रंथों की संख्या लगभग कितनी है? तो आपका आंसर 400 प्लस उनकी रचना रही। छत्तीसवां क्वेश्चन, अरस्तु इसका प्रध-, किसका प्रधान कितने वर्षों तक रहा? अरस्तु राज्य के एक आप मौलिक व्यक्ति से लेकर के एक, अ, आप सोच सकते हैं सिकंदर के गुरु तक का पद उनको मिला और काफी सारी ख्याति वर्ल्ड भर में उनको बाद में प्राप्त भी हुई। तो आपका आंसर यहाँ पर एक सेकेंड, सी आपका आंसर होगा 12। नेक्स्ट क्वेश्चन है सैंतीसवां, अरस्तु द्वारा स्थापित शिक्षालय का नाम। अरस्तु द्वारा स्थापित शिक्षालय का नाम बताना है तो आपका आंसर बी रहेगा, लिसियम होगा। अड़तीसवां, अरस्तु किसका शिष्य था? अरस्तु Plato का शिष्य था। अड़तीसवें क्वेश्चन के बाद आपका क्वेश्चन है उनतालीसवां, अरस्तु को किन विषयों में विधिवत रुचि व ज्ञान प्राप्त था? तो आपका आंसर जीव विज्ञान, भौतिक विज्ञान, तर्क शास्त्र बहुत से आ जाएंगे, धर्मशास्त्र वगैरह मैं इनको डिस्कस कर चुका हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन है चालीसवां, अरस्तु किन किन शासन पद्धतियों को महत्व देते थे? कौन सी शासन पद्धतियों को महत्व देते थे? अल्पतंत्र, निर्दयता, प्रजातंत्र, सभी आपका आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 41, महिलाओं को सर्वप्रथम शासन व्यवस्था में शामिल होने की अनुमति किसने दी थी? आपका आंसर यहां भी अरस्तु आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 42, किसको वीरता पुरस्कार से नवाजा गया था? वीरता पुरस्कार से नवाजा गया था Plato, अरस्तु, कौटिल्य या फिर अलेक्जेंडर। तो यहां आपका आंसर रहेगा अरस्तु। नेक्स्ट क्वेश्चन है 43, पश्चिमी दर्शन का अध्ययन किया था। पश्चिमी दर्शन का अध्ययन करने वाला कौन था इनमें से? Plato, फ्लेमिंग, चाणक्य या फिर कौटिल्य। तो आपका आंसर यहां रहेगा बी यानी फ्लेमिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कविताओं के अध्ययन व रचना को कौन पसंद करता था? कविताओं के अध्ययन व रचना को पसंद करता था अरस्तु। तो ये, अ, 44 क्वेश्चन थे जो बार-बार अलग-अलग एग्जाम में पूछे जा सके हैं और आगे भी आने की उम्मीदें पूरी-पूरी हैं। पूरे का कुछ ऐसे फैक्ट हमने जाने जो अरस्तु के जीवन से संबंधित थे। अरस्तु से पहले मैं रूसो का पूरा का पूरा चैप्टर डाल चुका हूं और एक-एक करके westernthinker हो या फिर इंडियन Political Thinker हो, सबके लेक्चर्स आपके धीरे-धीरे करके चैनल पर आ रहे हैं, क्योंकि आप लोगों को जितने भी एग्जाम देने होते हैं वो सभी आप लोगों की तैयारी पूरी हो सके। पूरे इंडिया में हमारा स्टडी मटेरियल तो बाई कोरियर जाता ही है, जिसको आप लोग डिस्क्रिप्शन में नंबर है या वैसे मैं बता देता हूँ eight double four seven four one zero one zero eight, इस नंबर के ऊपर आप लोग कॉल या व्हाट्सएप पर बात करके पूरे भारत में इसे कोरियर से मंगवाते हैं।